दोस्तों, आज की रेसिपी बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। इसे बहुत कम लोग ही घर पर बनाते हैं। अधिकतर लोग इसे Restaurant में खाना पसंद करते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी खुद की masala mushroom recipe, जो बिल्कुल Restaurant जैसी बनती है और बहुत ही इजी तरीके से बनती है। अगर आप मशरूम हमारी इस रेसिपी से बनाएँगे तो आपको Restaurant जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, स्पेशली मशरूम खाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रेनू और renukirasoyi में आप सबका फिर से स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी हर नई अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई को हीट करना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे three tablespoon of cooking oil. Oil जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून जीरा, दो टुकड़े दालचीनी, तीन हरी इलायची। इसी के साथ हम ऐड करेंगे एक मसाला जड़ और कुछ लौंग, लगभग चार से पाँच। इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड करूँगी पाँच से छः दाने काली मिर्च के। आप चाहें तो इसका पाउडर फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी इलायची। इन सभी मसालों को अच्छे तरीके से भूनना है और गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ प्याज को स्लाइसेस में कट कर लिया था और इस प्याज को अब हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे थोड़ा सा हमें सिर्फ टेंडर करना है, तो यानी कि हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक का पेस्ट। लगभग आधा इंच टुकड़े को मैंने कद्दूकस कर लिया था। अगर आप गार्लिक खाना पसंद करते हैं तो आप इस स्टेज पर ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों, जो प्याज है वो टेंडर हो चुकी है, हमें इसे सिर्फ इतना ही पकाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटोज़। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ टमाटर को स्लाइसेस में कट कर लिया था। आप इन्हें किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। और इन टमाटर को पहले हमें अच्छे से मिक्स करना है।
अब हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इन्हें पकाना है। हमें टमाटर को भी ज़्यादा नहीं पकाना है, तो हम इसे ढककर दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर रख देंगे। अब आप देख सकते हैं कि ये पहले से टेंडर हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। हमें इन्हें सिर्फ इतना ही पकाना है। अगर आप स्पैचुला से इसे कट करेंगे तो थोड़ा सा प्रेस करने पर ये टूट जाएगा। तो हमें इसी स्टेज तक इसे पकाना है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। दोस्तों, मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम मशरूम और ये 250 ग्राम मशरूम मुझे 40 रुपीज़ में मिला है। तो आप देख सकते हैं कि ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, क्योंकि 250 ग्राम मशरूम सफिशिएंट रहता है तीन से चार लोगों को सर्व करने के लिए। यहाँ पर मैंने इन्हें अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप एंड साइज़ में इसे कट कर सकते हैं। बस ध्यान रखें कि इसे ज़्यादा मोटा कट नहीं करना है, वरना ये अच्छे तरीके से कुक नहीं हो पाएगा और मशरूम का अच्छे तरीके से कुक होना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो लीजिए दोस्तों, मैंने मशरूम को अच्छे तरीके से कट कर लिया है। ना ही इन्हें ज़्यादा मोटा रखा है और ना ही ज़्यादा पतला रखा है। ये देखिए। अब जो बाउल हमने यूज़ किया था ऑयल के लिए, उसी में हम मसाला तैयार करेंगे। तो हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून ऑफ हल्दी powder, half tablespoon of red chilli powder, one tablespoon of धनिया पाउडर। यहाँ पर धनिया पाउडर ज़्यादा यूज़ करना है। और इसके साथ ही हम ऐड करेंगे सॉल्ट। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद इसमें पानी ऐड करना है और इसका एक पेस्ट फॉर्म तैयार करना है। ये देखिए, मसाले का हमने एक पेस्ट फॉर्म तैयार कर लिया है, लेकिन अभी हम इसे साइड रख देंगे और जो मसाला हमने तैयार किया था उसे हमें ग्राइंड करना है। तो इसके लिए हम सभी मसाले को ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करेंगे। दोस्तों, हमने इसे पहले ठंडा होने के लिए रखा था ताकि अच्छे तरीके से ग्राइंड हो सके। अब हमें इसे ग्राइंड करना है। यहाँ पर मैंने फिर से एक कढ़ाई लिया है और उसमें ऐड किया है एक टुकड़ा बटर का और टू टेबलस्पून ऑफ ऑयल।
इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक पिंच हींग और दो तेज पत्ते। अब हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे, क्योंकि अगर हम अभी हाई मीडियम पर गैस की फ्लेम को कर लेंगे तो जो बटर हमने इसमें यूज़ किया है वो जल जाएगा। और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे ग्राइंड किया हुआ मसाला जो हमने तैयार करके रखा था। जो जार में बचा हुआ मसाला है उसे भी पानी मिक्स करके पूरी तरह से निकाल लेंगे जार में से। और इसे अच्छे तरीके से स्पैचुला से चलाना है। अब जो मसाला पेस्ट हमने पहले से तैयार करके रखा था उसे हम कढ़ाई में ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद इसे फिर से चला देंगे, जिससे कि जो मसाला है वो पूरी तरह से मिक्सअप हो जाए। और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें इसमें एक उबाल आने देना है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें उबाल आ चुका है। अब हम कढ़ाई में ऐड करेंगे मशरूम, जिसने हमने पहले से कट करके रखा हुआ था पीसेस में। मशरूम ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून गरम मसाला, क्योंकि गरम मसाला हमने पहले ऐड नहीं किया था। मसाला ऐड करने के बाद इसे मिक्स करना है और मैं यहाँ पर ऐड करूँगी दो ग्रीन चिली। अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं तो इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं, वरना आप इन्हें ज़रूर ऐड करें। और अब हम इसे ढककर पकाएँगे लगभग आठ से दस मिनट के लिए, वो भी मीडियम फ्लेम पर। लगभग दोस्तों दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो मशरूम है वो बर्तन के तले पर बैठ चुका है। इसका मतलब है कि मशरूम पूरी तरह से पक चुका है। अब इसके टेस्ट को इनहेंस करने के लिए इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। और मेथी को ऐड करने के बाद इसे फिर से मिक्स करना है। और दोस्तों जो मसाला मशरूम है वो तैयार है सर्व करने के लिए। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है मसाला मशरूम, जो कि homemade है, बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ बनाया है। इसे आप तंदूरी रोटी या मिस्सी रोटी के साथ सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। अगर आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो घर में सब आपके दीवाने हो जाएँगे, फिर आपको Restaurant जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सिर्फ मसाला मशरूम खाने के लिए।
इसलिए आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी लगती है ये और बहुत ही आसानी से बन जाती है। मेरे घर में तो लगभग ये वीकेंड्स पर बनती ही है। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इजीली homemade रेसिपीज़ के लिए इसे सब्सक्राइब करें और thank you for watching our video.